हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो आज हम लोग सीखेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट excel में हम लोग Mark areas to keep का use कैसे करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपने इस इमेज को सेलेक्ट करना है और फिर क्लिक करना है फॉर्मेट में। फॉर्मेट में क्लिक करने के बाद फर्स्ट ऑप्शन आपको दिखेगा Remove Background. उसमें क्लिक करते के साथ ही जो फर्स्ट ऑप्शन आपको दिखेगा वो है Mark areas to keep. तो Mark areas to keep का मतलब क्या होता है कि आप जिस भी Background को रिमूव करना चाह रहे हैं उसमें आप जिस एरिया को रखना चाहते हैं उसे आप मार्क करिए, ठीक है। तो आपके उस पिक्चर में ऐसा स्क्वायर शेप में आ जाएगा पिंक कलर का प्रोजेक्शन। तो आपको बस अपने इमेज को सेलेक्ट करना है और क्लिक करना है Mark areas to keep. Click करते के साथ ही आपका कर्सर इस इमेज के ऊपर एक पेन की तरह एक्ट करेगा और आपने बस इसमें सेलेक्ट और ड्रैग करना है Mark areas to keep करने के लिए, यानी कि आप जिस भी पोर्शन को रखना चाहते हैं और Background को रिमूव करना चाहते हैं तो आपने उस एरियाज़ को सेलेक्ट करना है, ठीक है दोस्तों। जैसे कि मैं ये सेलेक्ट कर रहा हूँ इन एरियाज़ को जो कि मैं रखना चाहता हूँ, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है कीप चेंजेस, यानी कि अब हो गया, ठीक है। मैं इसे रखना चाहता हूँ, मैं बस इसे रखना चाहता था, मैं इसे मार्क करा है, ठीक है। अब करना है क्लिक कीप चेंजेस। तो जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, Background Removal हो चुका है और जिससे हमने मार्क करा था सिर्फ वो अभी प्रेजेंट है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Complete basic to advance Excel tutorial के लिए डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करें और इसी तरह बहुत सारे सॉफ्टवेयर कोर्सेज के लिए हमारे वेबसाइट MahaGurus डॉट कॉम पर विजिट करें। Thank you.